Hey guys, welcome back to my YouTube channel Civil Onspot. तो कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे और बढ़िया होंगे और अपनी प्रिपरेशन को अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। तो आज हम लोग आपके लिए एक नई वीडियो लेके आए हैं जिसमें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं alphabet series का बेसिक डिस्कस करूंगा आज मैं आपके साथ कि किस तरीके से जो alphabet series का आती है हमें उसको किस तरीके से सॉल्व करना है, किस तरीके से उसको अप्रोच करना है, तो उसका बेसिक डिस्कस करेंगे। क्योंकि इससे पहले हम लोगों की जो videos रही हैं, ठीक है, लेक्चर मैंने पाँच लेक्चर लिए हैं इससे पहले नंबर सीरीज़ के ऊपर, तो उसके क्वेश्चन हम लोगों ने कवर कर लिए हैं। तो उसका बेसिक वगैरह मैंने आपके साथ कुछ ज़्यादा डिस्कस नहीं किया था, सीधा हम लोग सीरीज़ के ऊपर आ गए थे क्योंकि नंबर सीरीज़ के बारे में सबको पता रहता है कि किस तरीके से उसको अप्रोच करना है, क्योंकि वो कॉमन सी चीज़ है नंबर्स के साथ। क्योंकि जिन हम लोगों का क्या रहता है कि मैथ्स वगैरह रहता है, तो मैथ्स में ये चीज़ें जो आपको पता होता है कि नंबर सीरीज़ कॉमन चीज़ है, ठीक है, तो इसलिए उसका इतना बेसिक कुछ होता भी नहीं, उसमें प्लस माइनस मल्टीप्लाई वगैरह ये सब चीज़ें रहती हैं, स्क्वायर क्यूब रूट्स वगैरह होता है, तो इसलिए उसका बेसिक हम लोगों ने डिस्कस नहीं करा था। लेकिन नंबर सीरीज़ जो अगर हम लोग देखें नंबर सीरीज़ को छोड़ के जैसे alphabet series आती है तो इसमें बेसिक रहता है जो चीज़ें आपको पता होनी चाहिए सॉल्व करने के लिए, क्वेश्चन को अप्रोच करने के लिए कुछ चीज़ों का आपको पता होना ज़रूरी है, तो उनको आज हम लोग डिस्कस करेंगे अच्छे से। और इस वीडियो में हम लोग अब मैं आपको पूरे एग्जाम्पल के साथ बताऊंगा उनको किस तरीके से नंबर सीरीज़ को अप्रोच करना है, क्या क्या रहता है उसमें। और ये हमारी नेक्स्ट वीडियो आएगी उसमें हम लोग करेंगे इसके क्वेश्चन सिर्फ डिस्कस करेंगे, और उसमें मैं क्वेश्चन डिस्कस करने वाला हूँ आपके साथ SSC JE में जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है, 2012 से लेकर 2019 तक जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं नंबर सीरीज़ के, सॉरी alphabet series के रिलेटेड, तो वो सब हम लोग डिस्कस करेंगे। तो करते हैं आज की वीडियो को शुरू। सबसे पहले बात कर लेते हैं position of alphabet की, ठीक है। अगर कोई भी नंबर सीरीज़ आपको आती है तो सबसे पहले आपको पोजीशनिंग पता होनी चाहिए, ठीक है। ए बी जैसे सी डी एफ रहता है तो इसकी पोजीशनिंग क्या रहती है, जी हो गया, एल हो गया, ठीक है, इसकी पोजीशनिंग क्या होगी, एस हो गया, तो इस तरीके इसको किस तरीके से याद रखना है, किसे क्या इसकी पोजीशनिंग होती है, तो उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं पोजीशनिंग की। तो आप देख सकते हो आपके सामने एक टेबुलर फॉर्म में मैंने पूरी पोजीशन लिख रखी है। जैसे ए की पोजीशन वन होती है, बी की सेकंड होती है, सी की थर्ड हो गई, डी की फोर हो गई, ई की फाइव हो गई। इस तरीके से आप सभी की पोजीशंस देख रहे हैं, ठीक है ना। F G H I J K L M N O P की सबकी पोजीशंस आपके सामने हैं, ठीक है। जैसे पी की पोजीशन आप देख रहे हो यहाँ पे सिक्सटीन है, सॉरी मैं पेन ले लेता हूँ तो आपको अच्छे तरीके से देख सकते हो आप। यहाँ पे पी की पोजीशन जो है सिक्सटीन है, ठीक है। उसके बाद बी की पोजीशन जो है ट्वेंटी टू है, डब्ल्यू की बात करें तो ट्वेंटी थ्री है, ठीक है। ऐसे ही एन की बात करें तो फोर्टीन है, ठीक है। ओ की बात करें तो फिफ्टीन है। बेसिकली क्या है, ए से लेके जेड तक आपको मतलब अल्फ़ाबेट लिख लेने और उसके साथ में उसका क्या नंबर सीरीज़ लिख देनी है, ठीक है। One two three four five six seven करके ऐसे लिख देना है, तो ये उनकी पोजीशनिंग रहती है, ठीक है। पोजीशन ये नंबर्स की आपको पोजीशनिंग पता चल गई। इसी को हम लोग ध्यान में रखते हुए जितने भी क्वेश्चन आएंगे इसको लेके हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है। अब सबसे बड़ी बात यह है कि जब भी कोई नंबर सीरीज़ आपको आती है आपको हर एक लेटर की पोजीशनिंग पता होनी चाहिए, ठीक है। जैसे आपको कोई भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, ठीक है, जैसे आपको पूछ लिया पी क्यू पूछ लिया, ठीक है, उसके बाद में अगर आपको कोई और पूछ रखा है, आर टी आगे दे रखा है, तो आपको पता होना चाहिए पी की पोजीशनिंग क्या है, क्यू की पोजीशनिंग क्या है, आर की पोजीशनिंग क्या है, टी की पोजीशनिंग क्या है, तभी आप उनके बीच में कोई लॉजिक स्टेब्लिश कर पाओगे, ठीक है ना।
जब तक लॉजिक बनेगा नहीं, ठीक है, जब तक लॉजिक बनाने के लिए आपको क्या चाहिए, पोजीशनिंग चाहिए ना। पोजीशनिंग का पता होना चाहिए कि आपको बन क्या रहा है। जैसे अगर आपको पता है कि पी की पोजीशनिंग सिक्सटीन है, ठीक है, और उसके बाद में अगला आपको आर दे रखा है तो आर की पोजीशनिंग एटीन है, तो आपको पता चल गया कि सिक्सटीन में टू प्लस करा है तभी जो एटीन हुआ, ठीक है। तो इस चीज़ को फाइंड करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पोजीशनिंग का पता होना चाहिए, ठीक है। हर एक लेटर की पोजीशनिंग का पता होना चाहिए, कौन सा लेटर कौन सी पोजीशन पर है। तो अब बात करते हैं ये पोजीशनिंग आप याद कैसे रखोगे, ठीक है। एक तो आप सिंपली ये सारे के सारे लेटर जो हैं इसको सब सभी की पोजीशनिंग यहाँ से याद कर लीजिए। एक ये वे हमारे पास एक कुछ ट्रिक्स रहती हैं याद रखने की, ठीक है। तो वो करते हैं वो ट्रिक्स आपके साथ डिस्कस किस तरीके से करनी है, ठीक है। How to remember करके मैंने यहाँ पे स्लाइड बना रखी है। तो एक आता है हमारे पास इजोटी, ठीक है। आप क्या कर सकते हो, एक वर्ड याद रख लो इजोटी, ठीक है, ई जे ओ टी वाई, ठीक है, इजोटी। तो ये आपके सामने है इजोटी। इजोटी की बात करें तो ई की पोजीशनिंग क्या है, फाइव, ठीक है। जेड की पोजीशनिंग क्या है, जे सॉरी जे की पोजीशनिंग क्या है टेन, ओ की पोजीशनिंग क्या है फिफ्टीन, टी की पोजीशनिंग क्या है ट्वेंटी और बाई की पोजीशनिंग क्या है ट्वेंटी फाइव, ठीक है। ये इनकी पोजीशनिंग है। तो इस तरीके से आप जितने भी, ठीक है, फाइव के मल्टीपल्स हैं इसमें, आप उनकी पोजीशनिंग याद रख सकते हो। ई जे सॉरी यहाँ पे मिस मिसअंडरस्टैंडिंग से यहाँ पे गलत लिख दिया मैंने, सॉरी, यहाँ पे ये नहीं है, जे है यहाँ पे, ठीक है, इसको आप करेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पे क्या है, जे है, ठीक है। तो इसको आप करेक्ट कर लीजिएगा अपने पास, जब आप इसको देखेंगे, ठीक है, आप अपने पास नोट्स में बनाएंगे तो इसको जे कर लीजिएगा। तो ए जे ओ टी वाई, ठीक है, एच ओ टी। तो जे की पोजीशनिंग टेन रहती है, ओ की फिफ्टीन रहती है, टी की ट्वेंटी रहती है और बाई की कितनी रहती है ट्वेंटी फाइव, जो मैंने आपको बताया। तो इस तरीके से इनकी पोजीशनिंग आप याद रख सकते हो, ठीक है। अब आपको पोजीशनिंग मैं एक और बताता हूँ, सिफिलोरिक्स करके, ठीक है। सिफिलोरिक्स करके अगर आप देखोगे तो ऐसे आ जाता है सिफिलोरिक्स, ठीक है, इसको आप याद रख सकते हो सिफिलोरिक्स, और इसको आप याद रख सकते हो इजोटी, ई जे ओ टी वाई, ठीक है। सी की पोजीशनिंग क्या रहती है थ्री, एफ की पोजीशनिंग क्या रहती है सिक्स, आई की पोजीशनिंग रहती है नाइन, एल की पोजीशनिंग रहती है ट्वेल्व, ओ की पोजीशनिंग फिफ्टीन, आर की एटीन, यू की ट्वेंटी वन और एक्स की ट्वेंटी फोर, ठीक है। तो अगर आप सभी की सभी पोजीशनिंग याद नहीं रखना चाहते तो आप बस ये ये दो जो पोजीशनिंग है ये याद रख लीजिए, बाकी की पोजीशनिंग आप सिंपल से फाइंड कर लेंगे, ठीक है। अगर आपको आप पूछ देता है, ठीक है, तो अगर आपको पूछ देते हैं एफ की पोजीशनिंग आपको पता है कितनी होती है, एफ की पोजीशनिंग जो है सिक्स होती है, ठीक है। अगर आपको जी की पोजीशनिंग पूछता है तो आपको पता है एफ के आगे आता है जी, ठीक है ना, तो आप आपको सीधा पता चल जाएगा कि जी की पोजीशनिंग जो है सेवन हो जाएगी, ठीक है। इसी तरीके से अगर आपको पूछते हैं, ठीक है, एल की पोजीशनिंग, तो एल की पता आपको यहाँ से पता है कि एल ट्वेल्व होता है, तो के की पूछी हुई है तो के उसके पीछे होता है इलेवन हो गए, ठीक है। एम की पूछी हुई है तो एल के आगे क्या होता है, एम होता है, तो थर्टीन हो गई उसकी। तो इस तरीके से भी आप याद रख सकते हो। जहाँ तो आप फिर पोजीशनिंग सारे लेटर की पोजीशनिंग याद रख लीजिए कि कौन सा लेटर कौन सी पोजीशनिंग पे है। एस जो जैसे आपको पता होना चाहिए, ठीक है। एस का अगर आप हमें पूछ लूँ तो नाइनटीन पे आता है, इस तरीके से अगर मैं पूछ लूँ एक्स कहाँ पे आता है तो ट्वेंटी फोर, जैसे मैं अभी आपको बोल रहा हूँ इस तरीके से आपको पोजीशनिंग याद होनी चाहिए, ठीक है। मैं आपको बताता हूँ इस तरीके से। अगर आपको कोई पूछता है कि एच कौन से स्थान पर आता है तो आपको पता होना चाहिए एट, ठीक है।
आई कौन से स्थान पे होता है नाइन, एन कौन से होता है फोर्टीन, एस कौन से होता है नाइनटीन, क्यू कौन से होता है सेवनटीन, पी कौन सा होता है सिक्सटीन, के कौन सा होता है इलेवन, एफ कौन से होता है सिक्स स्थान पे होता है, ठीक है, ई कौन से होता है फाइव पे होता है, एक्स कौन से होता है ट्वेंटी फोर में होता है, एन कौन से होता है फोर्टीन होता है, ओ कौन से पे होता है फिफ्टीन पे होता है। तो इस तरीके से जैसे मैं आपको बता रहा हूँ इस तरीके से आपको याद होनी चाहिए इतनी जल्दी, क्योंकि जब आप कोई सीरीज सॉल्व करोगे, ठीक है, तो आपके पास कितना, आपको पता है कि टाइम लिमिटेड होता है, तो आपके पास एक मिनट होता है एक क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, ठीक है। तो एक मिनट में अगर आप पूरी की पूरी अल्फ़ाबेट लिखोगे, उसके बाद में पोजीशनिंग देखोगे तो बहुत प्रॉब्लम होती है, कोई मतलब ये क्वेश्चन हम टाइम पे सॉल्व नहीं कर सकते हम लोग। तो इस तरीके से आपको क्या करना है, अपनी, अपनी स्पीड को बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। तो स्पीड को बढ़ाने के लिए लॉजिक तो बाद की बात है, लेकिन ठीक है, पहले तो पोजीशनिंग पता होनी चाहिए। तो पहले आप लोग अपनी ये, इसलिए मैंने ये स्पेशल वीडियो इसलिए बनाया है कि ये बेसिक इसका कि आपको पोजीशनिंग के बारे में थोड़ा बताया जाए, किस तरीके से आपको याद रखना है, इस चीज़ से आप इसको याद रख सकते हो, ठीक है, जो चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। और हर एक कैरेक्टर की पोजीशनिंग आपको याद होनी चाहिए, क्योंकि इसके बिना आप लोग जो है अल्फ़ाबेट की सीरीज सॉल्व नहीं कर पाएंगे, क्योंकि सीरीज़ में लॉजिक जब बनेंगे, ठीक है, जैसे नंबर सीरीज़ में लॉजिक बनते हैं, इसी तरीके से इसमें भी लॉजिक बनेंगे, लेकिन लॉजिक तब बनेगा जब आप लोगों को सीरीज़ पूरी पता होगी, ठीक है ना, उसकी पोजीशनिंग पता होगी। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट आ जाते हैं अपोजिट अल्फ़ाबेट, ठीक है। अब आप बोलोगे अपोजिट अल्फ़ाबेट क्या होता है, ठीक है। अपोजिट अल्फ़ाबेट की बात करें तो पोजीशनिंग के हिसाब से अपोजिट अल्फ़ाबेट, ठीक है। जैसे ए की पोजीशनिंग वन है तो ए का अपोजिट हो जाएगा जेड, जेड की पोजीशनिंग क्या है ट्वेंटी सिक्स, ठीक है। मतलब अगर पहला फर्स्ट से है तो लास्ट के साथ ही उसका अपोजिट, ठीक है, मतलब फर्स्ट की पोजीशनिंग और लास्ट की पोजीशनिंग वो उसका एक दूसरे का अपोजिट हो जाएगा, ठीक है। जैसे बी फर्स्ट है, अगर हम लोग स्टार्टिंग से बात करें तो कौन से स्थान पे आता है, सेकंड स्थान पे आता है, और लास्ट से सेकंड स्थान पे कौन आता है, बाई, बाई आता है ना, ठीक है। तो बी का अपोजिट हो जाएगा बाई, ठीक है। अब बात करें अगर अपोजिट की तो अपोजिट कौन से होते हैं, अगर दो नंबर जैसे हो गए, ठीक है, अगर उन दो नंबरों का सम जो है वो कितना हो जाता है, ट्वेंटी सेवन हो जाता है, तो इसका मतलब वो अपोजिट है, ठीक है। अगर आपको कोई चेक करना है कि आपने जो अपोजिट लिखा है ये सही है कि गलत है, तो आपकी पोजीशनिंग आपको पता होगी, तो उन दोनों नंबर का क्या करना है, आपको अपोजिट देखना है, ठीक है। अपोजिट आपने लिख लिया, मान लो कि आपको किसी ने पूछा, ठीक है, एच का अपोजिट क्या होता है, तो आपने एच का अपोजिट बता दिया कि एस होता है, ठीक है। अगर आप, आप जानना चाहते हो यार जो मैंने लिखा है कि ये सही लिखा है कि गलत लिखा, आप डाउट में हो, ठीक है, तो आप क्या कर सकते हो, एच की पोजीशनिंग आपको पता है कितनी होती है, एट होती है, एस की पोजीशनिंग आपको पता है कितनी होती है, नाइनटीन होती है, और नाइनटीन प्लस एट करोगे तो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन। इसका मतलब जो आपने अपोजिट लिखा है बिल्कुल सही अपोजिट लिखा है। जब भी दोनों नंबर जो अल्फ़ाबेट्स होंगे, ठीक है, उनका जो सम है वो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन हो जाएगा, ठीक है। तो तब क्या होगा, हम आपने जो अपोजिट लिखे हुए हैं वो अपोजिट बिल्कुल सही है, ठीक है। तो आप बात कर लेते हैं अपोजिट उनको किस तरीके से याद रखना है, ये भी मैं आपको बताता हूँ। तो ये रहते हैं अपोजिट, ठीक है। अभी मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे ए का अपोजिट रहता है जेड, बी का रहता है बाई, सी का रहता है एक्स, डी का रहता है डब्ल्यू, ई का रहता है बी, एफ का रहता है यू, जी का रहता है टी, एच का रहता है एस, आई का रहता है आर, जे का रहता है क्यू, के का रहता है पी, एल का रहता है ओ और एम का रहता है एन, ये हैं opposites, ठीक है। अब एन का एम, ओ का एल, तो इस तरीके से भी आप एक तरफ से याद रख लो, दूसरी तरफ से तो आपको ऑटोमेटिक याद हो जाएगा ना, ठीक है ना। तो ये opposites हैं, ठीक है। अब इनको याद किस तरीके से रखना है, किस तरीके से आपको पता होना चाहिए कि किस तरीके से याद रखने हैं, ठीक है। ऐसे तो आप सोच रहे होगे, ठीक है, कि अगर तो आप पोजीशनिंग याद रख सकते हो, जैसे मैंने आपको बताया, इनमें से कोई भी आप ले लो, जैसे जी और टी ले लेते हैं, ठीक है। जी की पोजीशनिंग क्या रहती है सेवन, और टी की पोजीशनिंग कितनी रहती है ट्वेंटी, और जी अगर इन दोनों को प्लस करोगे तो क्या आ रहा है ट्वेंटी सेवन। इसका मतलब इन दोनों का अपोजिट जो हमने लिया है बिल्कुल सही लिया, सॉरी, तो इनका अपोजिट जो है बिल्कुल सही है। तो इस तरीके से आपको पता होना चाहिए, ठीक है। एक तो ये तरीका हो गया, दूसरा हो गया मैं आपको बताता हूँ ट्रिक इनको याद रखने की, ठीक है। जैसे ए और जे है, तो ए और जे को आप किससे याद रख सकते हो, आज। ऐसे करके आप, मैं आपको बताऊंगा, हिंदी में वर्ड बताता चलूँगा, आप साथ साथ में लिखते जाइए। जो जो वर्ड आपको जिस जिसके लिए अच्छा लगता है तो आप उसके लिए उसको रख सकते हो। ए और जे को किससे याद रख सकते हो, आज से। बी और बाई लिखा हुआ तो उसको किससे याद रख सकते हो, बॉय से। बॉय होता ना, बी ओ वाई, ठीक है, बॉय होता तो आप इसको बॉय से याद करोगे तो बी बाई, ठीक है, उससे याद रख सकते हो। ए जेड को आज, आज से याद रख सकते हो। आप बात करें सी एक्स की, तो इसको सिक्स से याद रख सकते हो या कार्बन जीनॉन से याद रख सकते हो। कार्बन और जीनॉन आपने पढ़ा हुआ केमिस्ट्री में रहता है ना, तो उससे याद रख सकते हो, या कार्बन और जीनॉन से याद रख लो, या रख लो सिक्स। डी ओ डब्ल्यू की अगर बात करें, ठीक है, डी ओ डब्ल्यू को अगर आपको याद रखना है तो इसको ड्यू से याद रख सकते हो आप, ठीक है। ड्यू जो आप लोग पे मतलब आप हमारे पास जो आता है पीने के लिए आता है, ठीक है, उससे याद रख सकते हो ड्यू, या ओस भी रहता है उससे याद रख सकते हो आप ड्यू, ठीक है। जहाँ फिर आप अगर ज़्यादा फ्रेंडली अगर देखना चाहते हो तो ठीक है, तो आप इसको दोस्त वाइफ से भी याद रख सकते हो, ठीक है, कि वाइफ जो है वो दोस्त होती है, ठीक है, उससे भी याद रख सकते हो, दोस्त वाइफ, ठीक है। तो उस तरीके से भी आप इसको याद रख सकते हो। ई और बी की बात करें तो ई बी को आप याद रख सकते हो ई वन से, ठीक है, ई वन, ये तो इसको इलेक्ट्रिक बोल्ट से भी याद रख सकते हो आप, ठीक है। तो जो जो मैं आपको बता रहा हूँ, जो जो चीज़ें आप लिखते जाइए, आपको जिस तरीके से याद रखना है आप रख सकते हो। ई वन से याद रख सकते हो। यू और एफ की बात करें इसको तो फॉर यू से याद रख सकते हो, फॉर यू, या उफ से भी याद रख सकते हो, यू एफ उफ, ठीक है। जी और टी की बात करें तो आप इसको यू याद रख सकते हो जी टी रोड से, ठीक है, बहुत मतलब ये बढ़िया रोड है हमारा, ठीक है, तो जी टी रोड जो है उसके नाम से याद रख सकते हो आप इसको। एच और एस की बात करूँ तो हाई स्कूल से याद रख सकते हो, और जो सिंगिंग के फ़ैन है तो वो इसको याद रख सकते हैं, हनी सिंह के नाम से भी याद रख सकते हैं, हनी सिंह। आई और आर की बात करूँ तो आई और आर को आप जा सकते, याद रख सकते हो इंडियन रेलवे या इंडियन रेल, जो आपको अच्छा लगे, ठीक है, उससे याद रख सकते हो। जे और क्यू की बात करूँ तो इसको आप याद रख सकते हो जंगल क्यून के नाम से याद रख सकते हो। के और पी की बात करें तो आपने एक बहुत बढ़िया मूवी आई थी, ठीक है, पी के, तो पी के के नाम से याद रख सकते हो, पी और के, ठीक है, क्योंकि पी का अपोजिट भी के होता है और के का अपोजिट पी होता है, तो आप पी के लिखो या के पी लिखो, एक ही बात है, ठीक है। उसके बाद एल ओ, एल ओ, ठीक है। तो जो चैनल्स वगैरह को जानते हैं तो वो उनको पता होगा कि एक चैनल आता है लाइफ ओके, ठीक है। टीवी वगैरह देखते होंगे तो वहाँ पे एक चैनल आता है लाइफ ओके, जहाँ अगर कुछ और बच्चे हैं, अगर और आप याद रखना चाहते हो तो लव से याद रख सकते हो, ठीक है। लव भी, ठीक है, लव पहले दो वर्ड आ गए ना, लव, ठीक है, तो उसके नाम से याद रख सकते हो। और लास्ट का वर्ड आ गया हमारे पास एम एन, तो इसको आप याद रख सकते हो मन से याद रख सकते हो, मन, एम एन, ठीक है, मन। तो आपको पता चल गया एम होगा अपोजिट क्या आ जाएगा, एन आ जाएगा। तो ये कुछ अपोजिट थे, इनको याद रखने की टेक्निक्स थी जो मैंने आपको बताई। तो आपको इनमें से जो टेक्निक्स अच्छी लगती है आप लिख सकते हो। तो एक बार मैं फिर से आपको बता देता हूँ, ए और जे का आज, बी और वाई का बॉय, सी और एक्स का कार्बन जीनॉन या सिक्स, डी और डब्ल्यू का ड्यू या दोस्त वाइफ, ई और बी का ई वन या इलेक्ट्रिक वोल्ट, यू और एफ का उफ या फॉर यू, ठीक है, जी और टी का जी टी रोड, एच और एस का हनी सिंह या हाई स्कूल, आई और आर का इंडियन रेलवे, जे और क्यू का जंगल क्यून के नाम से याद रख सकते हो, के और पी का पी के के नाम से कर सकते हो, एल और ओ का लाइफ ओके या लव के नाम से, और एम और एन का मन के नाम से आप इसको याद रख सकते हो। ये एक टेक्निक्स है इसको याद रखने की। नेक्स्ट देखते हैं, अब मैं आपको कुछ इसमें भी अपोजिट को नाम याद रखने की टेक्निक बताऊंगा, ठीक है। कुछ जो मेन मेन है उनको एक मैं आपको वर्ड बताऊंगा, आपको सिर्फ वो वर्ड याद रखना है, तो वो आपको बताएगा कि ये अपोजिट होते हैं, ठीक है। सबसे पहले वर्ड आ जाता है लव, ठीक है। लव को अगर बात करें तो आपको लव को देखिए क्या लग रहा है, अभी मैं आपको बताता हूँ, आप देखिए एल का क्या होता है ओ, ठीक है, जैसे मैंने आपको बताया था एल का क्या होता है ओ और बी का क्या होता है ई, ये दोनों अपोजिट हैं, ठीक है ना। आपको एल का अपोजिट क्या होता है, ठीक है, अभी अगर आप मैं आपको फिर से पीछे दिखाऊँ तो आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है, सॉरी यहाँ पे आगे भी बताता हूँ आपको अपोजिट अल्फाबेट। हाँ, यहाँ पे आप देखिए एल और ओ को देखिए, ठीक है, ये देख सकते हैं आप एल और ओ को, और बी और ई को भी देख सकते हैं आप यहाँ पे, ठीक है। तो इसी तरीके से अगर आप देखोगे ये देख सकते हैं आप बी और ई को, ठीक है। तो लव इनका बनेगा, एल का क्या हो गया ओ और बी का क्या हो गया ई, ठीक है। तो इस तरीके से आप लव करके इसको याद रख सकते हो, ठीक है। एल का हो जाएगा ओ और बी का हो जाएगा ई, ठीक है। जैसे ई और बी को हम मैंने कैसे जता-, बताया था आपको याद रखने के लिए ई वन से, और एल और ओ को लाइफ ओके से या लव से, ठीक है। तो अगर लव आप पूरा याद रख सकते हो तो आपके दो अल्फ़ाबेट जो याद हो गए, ठीक है, दो अपोजिट याद हो गए, एक तो एल का, ठीक है, एल का क्या होता है, एल का ओ होता है या ओ का एल होता है, एक ही बात हो गई, और बी का हो गया आपका या बी का या ई का, बी का क्या होता है ई होता है और ई का क्या होता है बी होता है, ठीक है। तो ये आपके याद हो गए। नेक्स्ट याद, याद रखने के एक और वर्ड है, ठीक है, उफ लव शर्ट जी, ठीक है। आपको सिर्फ ये वर्ड याद रखना है, जैसे हम लोग कई बार देते हैं ना उफ लवली शर्ट जी, ठीक है, किसी को बोल देते हैं, तो यहाँ पे लवली नहीं है, सिर्फ लव है, ठीक है, उफ लव शर्ट जी, ठीक है। तो इस तरीके से आपको याद रखना है। अगर इसके अपोजिट की मैं बात करूँ तो यू का अपोजिट क्या होता है एफ, मैंने बताया था आपको उफ। एल का अपोजिट क्या होता है ओ, सॉरी एल का अपोजिट होता है ओ, लव। बी ई का क्या होता है, ठीक है, ई बी का क्या होता है ई वन, जैसे मैं आपको बताया था। उसके बाद आ जाता है एस एच, एस एच का क्या था बताया था, एच एस बताया था ना, हाई स्कूल, ठीक है। I R, ठीक है, I R Indian railway, और आगे क्या है, टी जी। टी जी मैंने क्या बताया था, जी टी बताया था ना, टी जी लिखो या जी टी लिखो एक ही बात होगी, जी टी रोड बताया था। तो इस तरीके से आपको कितने या-, ज़्यादा हो गए, ठीक है, इन वर्ड से अगर आप देखें तो कितने बच गए आपके पास अब, ठीक है, एक आ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ तो आपके ज़्यादा हो गए, ठीक है ना। तो बच के कितने गए अगर आप पीछे देखोगे, ठीक है, तो कितने बच गए आपके पास, ठीक है, हैं कितने टोटल, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, ठीक है, थर्टीन टोटल है। तो आपके पास कितने बच गए, सो, सिंपली यहाँ पे मैंने आपको गिन के बता दिए, नहीं तो अगर आप देखोगे तो ट्वेंटी सिक्स अल्फ़ाबेट रहता है हमारा, तो उसको टू से डिवाइड करोगे तो थर्टीन रहेगा, ठीक है। फिर भी मैंने आपके लिए काउंट करके बता दिया आप लोगों को। तो कितने आपको एट वहाँ से हो गया, आपको कितने याद करने हैं, ठीक है ना। तो आप, आप देख सकते हो, तो कुछ तो आपको पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि सब हर एक की ट्रिक्स तो होती नहीं है, ठीक है ना, हर एक चीज़ ट्रिक्स से नहीं होती, तो कुछ चीज़ें आपको याद रखनी पड़ेंगी, ठीक है। अगर आप मैं फ्रेंडली आपसे बात करूँ तो आप इन सब चीज़ों को, जैसे मैंने आपको ये वर्ड बताया, ठीक है ना, यू एफ उफ हो गया, बॉय हो गया, तो इनसे याद करिए, ठीक है। इससे क्या होगा, जैसे आपको वर्ड भी याद रखने की जरूरत नहीं है, अगर आप वो वर्ड याद रखते हो तो मैं ये नहीं बोल रहा कि वो आपका गलत है, कुछ वो है, ठीक है, वो भी अच्छा है, लेकिन अगर आप इससे याद रखते हो ना, इससे क्या होगा कि आपके सभी वर्ड जो है ना आपको देखते ही पता चल जाएगा, हाँ इसका अपोजिट क्या है। नहीं तो उसमें क्या होता है, वर्ड लिखना पड़ता है। जैसे मैंने आपको इजोटी बताया, वो भी अच्छी चीज़ है, ठीक है, आप उससे भी याद रख सकते हैं, इजोटी ए जी ओ टी वाई, ठीक है, तो आपको पता चल गया ई फाइव है या टेन है, उसके बाद फिफ्टीन आ गया, ट्वेंटी आ गया और ट्वेंटी फाइव आ गया, बाकी के बीच में निकाल लो। लेकिन अगर प्रॉपर पोजीशनिंग अगर आपको पता है ना, आपके माइंड पे तुरंत स्ट्राइक करना चाहिए। एम, एम का कितना होता है थर्टीन, ऐसे स्ट्राइक करना चाहिए। आर, आर का कितना होता है एटीन, डब्ल्यू, डब्ल्यू का कितना होता है ट्वेंटी थ्री, इस तरीके से, ठीक है। आई, आई का कितना होता है नाइन, आपको डी, डी फोर होता है, ठीक है, इस तरीके से। आपको ऐसा नहीं है कि अभी आपको इजोटी किसी ने बताया, ठीक है, मैंने आपको पूछ लिया कि बता एन कितना होता है, तो आपने इजोटी लिखा, उसके बाद आप देख रहे हो एन के पीछे क्या होता है, ठीक है, एन के पीछे होता है, ठीक है, ओ के पीछे क्या होता है, ओ के पीछे आएगा एन तो फोर्टीन। इस तरीके से क्या होता है, टाइम भी जाता है और कई बार आप लोग गलती कर देते हो, ठीक है। कई बार क्या मतलब बहुत बार क्या होता है कि गलती हो जाती है, ठीक है, एग्जाम में हमारे ऊपर प्रेशर भी रहता है, ठीक है, तो उसमें गलती होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, तो ऐसी गलती नहीं करनी है, ठीक है। अब बात करते हैं कुछ एग्जाम्पल्स की, ठीक है, ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है। जैसे आपके सामने एक यहाँ पे सीरीज़ लिखी हुई है ए सी ई, ए सी ई और जी और नेक्स्ट आपको फाइंड करना है, ठीक है। अब इस सीरीज़ को किस तरीके से फाइंड करेंगे, ठीक है, ये एग्जांपल्स मैं आपको आज बताऊंगा किस तरीके से। आपको क्या करना है, सिंपली इनकी पोजीशनिंग लिखनी है। ए की पोजीशनिंग क्या होती है वन, ठीक है, सी की पोजीशनिंग क्या होती है थ्री, ई की पोजीशनिंग कितनी होती है फाइव, जी की पोजीशनिंग क्या होती है सेवन। नेक्स्ट आपको पूछा गया तो सिंपल आपको पता चल गया वन से थ्री हो रहा है, थ्री से फाइव हो रहा है, फाइव से हो रहा है सेवन, और सेवन से आगे क्या होगा वन टू टू प्लस होते जा रहे हैं, सेवन प्लस टू करेंगे तो नाइन। अब आपको बताना है नाइन पोजीशनिंग किसकी होती है, तो ऑप्शंस आपके सामने हैं, ठीक है। नाइन पोजीशनिंग किसकी होती है आप कमेंट कीजिए मुझे।
तो आई होप आपने अभी तक कमेंट कर दिया होगा। तो अब मैं आपको बताता हूँ 9 पोजीशनिंग किसकी होती है, 9 होती है आई की, तो ऑप्शन जो है फर्स्ट यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको हम लोग क्वेश्चंस आएंगे। ये तो मैं आपको बेसिक सिंपल सा बता रहा हूँ, आपको कुछ कॉम्प्लेक्स क्वेश्चंस भी पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो आपको उनके लिए तैयार रहना है, ठीक है। पोजीशनिंग अगली वीडियो जो मेरी आएगी, ठीक है, तो ज-, जल्दी ही नई वीडियो आ जाएगी मेरी, 1-2 दिन के अंदर मैं नई वीडियो अपलोड करूँगा। तो तब तक आप लोग ये पोजीशनिंग वगैरह, ठीक है, प्रॉपर तरीके से करिए। उसके बाद में हम लोग क्या करेंगे, SSC JE के मैंने आपको बताया ना 2012 से लेकर 2019 के जितने भी क्वेश्चन हैं उनको डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो उसमें क्या होगा, एक तो आपको पता चल जाएगा किस तरीके के क्वेश्चंस आपको SSC JE में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो वो आपको पूरा पता चल जाएगा, उसका प्रॉपर नॉलेज मिल जाएगा। और तब तक आपके पास टाइम भी है 1-2 दिन का, ठीक है, 1 या 2 दिन के अंदर वीडियो अपलोड हो जाएगी, ठीक है। मोस्ट प्रोबेबली कल ही वीडियो अपलोड होगी, ठीक है। अगर कल वीडियो नहीं अपलोड होती तो फिर परसों तो हो ही जाएगी, ठीक है ना, इसके रिलेटेड वीडियो। तो आपको इसका ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट एग्जांपल की बात करूं तो एक और एग्जांपल मैंने आपके लिए लिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखो तो आपके पास, ठीक है, दो दो अल्फ़ाबेट को मिला के सीरीज़ बनी हुई है, ठीक है। तो इन दोनों की अब पहले आपको पोजीशनिंग पता होनी चाहिए। पी की पोजीशनिंग कितनी होती है, 16, ठीक है, और आर की पोजीशनिंग कितनी होती है, 18, ठीक है। अब नेक्स्ट कौन सा है, एन। एन की पोजीशनिंग कितनी होती है बताइए आप मुझे, 14, और पी की पोजीशनिंग कितनी होती है, 16। नेक्स्ट क्या है, एल। एल की पोजीशनिंग कितनी होती है, ठीक है, एल की पोजीशनिंग होती है 12 और एन की पोजीशनिंग अभी हम लोगों ने देखा कितनी होती है, 14, ठीक है। अब अगर आप इस सीरीज़ में देखो तो क्या हो रहा है, ठीक है। अब क्या है, ऐसे करके सीरीज चलती है, ऐसे ऐसे ऐसे, जे इसके साथ, जे इसके साथ और जे इसके साथ, इस तरीके से सीरीज़ है, ठीक है। 16 से क्या हो रहा है, 14, 14 से हो रहा है 12, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप देखो तो 18 से 16, ठीक है, ये देख सकते हो आप, इस तरीके से चल रहा है। नीचे क्या हो रहा है, माइनस टू हो रहा है, 16 में से माइनस टू किया तो 14, 14 में से माइनस टू करा तो कितना हो गया, 12, ठीक है। और ऊपर भी क्या हो रहा है, माइनस टू हो रहा है, 18 में से माइनस टू करा, ठीक है ना, इधर मैं लिख रहा हूँ माइनस टू हो रहा है, ठीक है, यहाँ पे जगह कम है थोड़ी, तो 18 में से माइनस टू करा तो 16 और 16 में से माइनस टू करा तो 14, ठीक है। इसका मतलब माइनस टू टू की सीरीज चल रही है। जो नेक्स्ट होगा 12 में से भी माइनस टू होगा तो वो जाएगा 10, और 14 में से भी माइनस टू होगा तो वो होगा 12। अब आपको बताना है 10 और 12 कौन सी पोजीशनिंग होती है, कमेंट कीजिए, ऑप्शंस आपके सामने हैं, ठीक है। तो अभी आपको आंसर मिलेगा इसका, तब तक आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपको देता हूँ 5 सेकेंड्स, ठीक है। तो आई होप आपने अभी तक कमेंट कर दिया होगा, ठीक है। 10 पोजीशनिंग किसकी होती है, जे की पोजीशनिंग रहती है 10, ठीक है। और अगर बात करूँ ट्वेल्व, 12 पोजीशनिंग किसकी रहती है तो बताइए आप मुझे, एल की रहती है, तो ऑप्शन सेकंड जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से ये क्वेश्चंस हो रहे हैं, तो आपको इनका पता होना चाहिए, प्रॉपर तरीके से पोजीशनिंग पता होनी चाहिए आपको। पता देखिए आप खुद आपके सामने है कि पोजीशनिंग से कितनी आसानी से आप इसको फाइंड कर सकते हैं, ठीक है।
अब बात कर लेते हैं एनालॉजी की, ठीक है। बेसिकली ये एनालॉजी है, ये alphabet series का पार्ट नहीं है, लेकिन अपोजिट मैंने आपको जो बताया ना, ये बेसिकली आपको कहाँ कहाँ पे यूज़ होंगे। कोडिंग डिकोडिंग में बहुत इंपॉर्टेंस रहती है इसकी, ठीक है। जब हम कोडिंग डिकोडिंग स्टार्ट करेंगे तब आपको मैं बताऊंगा कि इसकी कितनी इंपॉर्टेंस रहती है, और एनालॉजी में भी बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है ना, अपोजिट। जैसे अभी यहाँ पर आपके सामने एक है, ठीक है, अगर किसी मतलब, ठीक है, अगर एल को ओ लिखा जाता है, ठीक है, तो ई को क्या लिखेंगे, ये आपके पास ऑप्शन, ठीक है। तो अभी इसको हम लोगों ने डिस्कस करा, आई थिंक ये तो किसी को भूलना भी नहीं चाहिए, ठीक है, ये वर्ड जो है, ठीक है। तो ई को क्या लिखेंगे, ऑप्शंस आपके सामने आपके पास हैं फाइव सेकंड्स आंसर करने के लिए, तो आप फाइव सेकंड में इसका आंसर कीजिए, तब तक हम करते हैं वेट। आई होप आपने अभी तक आंसर कर दिया होगा। तो ई का क्या आ जाएगा, बी, ठीक है ना, L O B E, E का क्या होता है, बी, ई वन, ठीक है। तो आप इसको, ये तो आपका वर्ड भी आ गया पूरा, आप इसको वर्ड से याद रख सकते हो, ठीक है, ठीक है, इसको आप वर्ड से भी याद रख सकते हो, जैसे मैंने आपको वर्ड बताया था लव, ठीक है, उससे याद रख सकते हो। नहीं तो एल का क्या होता है, ओ, ठीक है, मैंने लव से बताया था। ई का क्या होता है, बी, ई वन बताया था ना आपको, तो ऑप्शन फोर जो है इसलिए करेक्ट हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट एक आपके सामने एक और क्वेश्चन मैंने लाया हुआ है, ठीक है, एनालॉजी का, इसको भी आप देखिएगा, ठीक है, alphabet series के रिलेटेड ये जे भी, ठीक है। जी और जे को क्या लिखते हैं, टी और क्यू लिखते हैं, एम और एच को क्या लिखेंगे, ठीक है, इसका मैं बताता हूँ आपको। जी और टी को, सॉरी, जी को अगर आप देखें तो जी को क्या बताया था मैंने, जी टी रोड बताया था ना, जी टी रोड, जी का हो गया टी और जे का क्या हो गया क्यू, जंगल क्यून करके बताया था, ठीक है। अब आपको बताना है एम और एच को क्या लिखेंगे। एम को मैंने किससे आपको बताया था और एच को मैंने किससे आपको बताया था, ठीक है, यहाँ पे क्या आएगा और यहाँ पे क्या आएगा, ऑप्शंस आपके सामने है। फाइव सेकेंड्स आई थिंक इसके लिए इनफ रहेगा, तो फाइव सेकेंड्स में आप इसका आंसर कीजिए क्या आएगा, क्योंकि alphabet series जो होती है ना आपका देखते ही आंसर बनना चाहिए, ठीक है। तो एम का क्या होगा और एच का क्या होगा, ठीक है। तो आई होप आपने अभी तक कमेंट्स कर दिए होंगे। तो मैं बताता हूँ आपका, एम को किससे याद करने को बताया था मैंने आपको, मन, एम और एन मन, और एच को किससे बताया था, हाई स्कूल, ठीक है। तो अब इसके ऑप्शंस के अकॉर्डिंग देखें तो कौन सा हो जाएगा, एन और एस होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट होना चाहिए। आप देख सकते हो यहाँ पे ऑप्शंस में एस और एन भी दे रखा है, तो आप एस और एन टिक नहीं कर दीजिएगा क्योंकि पहले एम का है, ठीक है। यहाँ पे अगर देखें तो पहले जी का है, जी का टी और बाद में क्या है, जे का क्यू। अगर यहाँ पे ऐसे होता जी जे और यहाँ पे ऐसे होता क्यू टी, तो कैसे हुआ, जी का लास्ट में दे रखा है टी और जे का फर्स्ट में दे रखा है क्यू, तो ऑप्शंस कौन सा होता है, सेकंड ऑप्शन करेक्ट होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है, अगर आप देखें तो जी का क्या फर्स्ट में दे रखा है टी और जे का सेकंड में दे रखा है क्यू, तो एम का भी फर्स्ट में आएगा एन, ठीक है, और एच का भी फर्स्ट में सेकंड में आएगा एस, तो ऑप्शन थर्ड जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन थे, ठीक है, एनालॉजी के रिलेटेड आपको पूछे जा सकते हैं। तो ये क्वेश्चंस मैंने आपको बताया, सीरीज़ के रिलेटेड के रिलेटेड कैसे पूछे जा सकते हैं। तो जो नेक्स्ट हमारी वीडियो रहने वाली है उसमें मैं आपको प्रॉपर बताने वाला हूँ जो हमारे SSC JE में क्वेश्चन पूछे गए हैं। सबसे पहले हम लोग SSC JE के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे 2012 से लेकर 2019 तक। उसके बाद में अगर आपको लगता है किसी और जो एग्जाम्स वगैरह के रिलेटेड जो मैंने लिख रखा है तो उनके भी क्वेश्चन हम लोग करेंगे, ठीक है। तो उनमें जो पूछे गए हैं तो प्रॉपर क्वेश्चन हम लोग करेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो जो है काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, उस वीडियो को भी आप जरूर देखिएगा क्योंकि हम लोग उसमें प्रैक्टिस करने वाले हैं इन क्वेश्चन की। तो अगर आप मेरे YouTube चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और Bell Icon को भी प्रेस कर दीजिए ताकि जब मैं न्यू वीडियो बनाऊँ तो आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। और इन videos को अपने friends के साथ शेयर कीजिए, इनको हर जगह फैला दीजिए, क्योंकि अगर वो भी किसी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए भी काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। और अगर वो अभी पढ़ रहे हैं, ठीक है, अगर अभी स्टूडेंट्स वगैरह हैं, ठीक है, इंजीनियरिंग कर रहे हैं किसी भी एग्जाम्स में, ठीक है, स्टूडेंट हैं, ठीक है, तो अगर इंजीनियरिंग के रिलेटेड हैं तो बेसिकली आपको पता है इंजीनियरिंग में जो प्लेसमेंट्स रहती हैं तो उसमें जो हमारा रहता है तो reasoning का पोर्शन रहता है, तो उसके लिए भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से तो इंपॉर्टेंट है ही है, क्योंकि कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स आप लेते हो तो alphabet series के आपको एक या दो क्वेश्चन देखने को मिल जाता है, क्योंकि बेसिकली नंबर सीरीज़ और alphabet series में से तीन चार क्वेश्चन आते ही आते हैं, ठीक है। तो एक दो क्वेश्चन उसमें से alphabet series का होता है और एक दो क्वेश्चन जो होता है इसका होता है। एनालॉजी भी आपका इसके साथ से कवर होगा, ठीक है। एनालॉजी के लिए भी जो opposites वगैरह हैं वो भी मैंने आपको बताए हैं, ठीक है। तो एनालॉजी की जब हम लोग सीरीज़ करेंगे तो फिर से मैं आपको इसको प्रॉपर डिस्कस करेंगे उसके रिलेटेड। तो ये आज की वीडियो थी, तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी और लाइक और कमेंट भी कीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। Thank you guys.